हेलो एवरीवन और वेल्कम दो एनेधर एपिसोड अफ परेट पेरा ध्यान के दरे आज हम बात करेंगे बॉल्लीवूड के टॉप टेन सस्फेंस फिल्म सबसे पहले हम बात करते हैं 1949 में रिलीज हुई थिल्म महल की जिसमें अशोक मार और मदुबाला ने काम किया था फिल्म के डारेक्टर के कमल आमरो यह कहानी एक यंग लॉयर शंकर की है जो एक बहुत पुराने महल को खरीद कर उसमें रहने के लिए आते हैं उन्हें उस महल में तब तक कुछ भी अजीब नहीं लगता जब तक कि वो अपनी ही शकल की तस्वीर उस महल में नहीं देख लेते हैं बात में उन्हें पता चलता है कि यह तस्वीर उस गर के पुराने मालिक की दीरे दीरे उनका सामना एक आत्मा से होता है जो कि इस महल के पूराने माली की पत्नी थी फिल्म में बहुत से ऐसी सीन्स है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे इस फिल्म से लता मंगेशकर का नाम सफल सिंगर्स की लीष्ट में शामीर होते हैं फिल्म में एक गाना है जो आज भी लोगों की जिवान पर है तो अगर आपने अब तक इस फिल्म को नहीं देखा तो एक बार जूर देखिएगा हमारी लिस्ट में नपर दो पर जो फिल्म आती है वो है 1964 में रिलीस राज खोचला की वो कौन थे इस फिल्म के मुख्य किरदाते है मनोज कुमार और साथना फिल्म की शुरुआत होती है एक बरसाथ की राथ से जहां मनोज कुमार एक डॉक्टर है जो अपने क्लेरिक से घर जा रहे है रास्ते में उन्हें एक लड़की मिलती है जो उनसे लिफ्ट मंगती है और अपना नाम संधिया बताती है उसके कार में बैठते ही कार के वाइपर्स काम करना बंद कर देते है एक कब्रिस्तान के पास वो लड़की गाड़ी को रोपने के लिए कहती है और कब्रिस्तान में जाने लगती है उस कबिस्तान का दर्मधा खुद पर खुद खुद खुल जाता है और फिर बंद भी हो जाता है एक रात उस डॉक्टर को किसी का फोन आता है कि उसकी पेटी की तर्वियत बहुत खराब है और वो उसे देखने के लिए उसके घर आ जाये वहाँ पहुचने तक उस लड़की की मौT हो चुकी होती है कुछ दिनो बार मा की कहने पर डॉकटर की शादी हो जाती है जिसे उसने देखा भी नहीं होता है जब वो पहली बार उस लड़की और देखता है तो चौक जाता है जिसके निर्माता थे राजगोसला फिल्म के मुख्य कलाकार थे सुनीलदत और साधना फिल्म की शुरुआत होती है गीता की मौद से जो की लॉयर राकेश सिंग की वाइफ थी अंतिम संसकार करके राकेश सिंग जब अपने घर को लटता है पुलिस उसे बताती है कि चोरो की एक मंडली के साथ एक लड़की को भी गिरफतार किया गया है जो की अपने आपको आपकी पतनी बताती है जिसके शक्ल भुबहु आपकी पतनी से मिलती है और फिर शिरू हाता है फिल्म में जलादस्त कोट सी जो लड़की कुद को गीता कहती थी उसे बहुत सी ऐसी बाते पता थी जो की सिर्फ गीता को पता होनी चाहिए थी अब ये लड़की सचमुछ गीता थी या कोई राकेश सिंग को भसाने की कोशिश कर रहाता है ये आपको फिल्म देखने के बात पर चलेगा अगर आपने नहीं देखने है हमारी लिस्ट में जो नेक्स्ट फिल्म आती है वो है 1965 पे लीडीज गुमनाव जिसके मुखे किर्दार थे मनोज कुमार, नंदा, प्राण और महमूद इस फिल्म के डिरेक्टर थे राजा नमा थे सेवन फ्लब मेंबर्स को लखी ट्रॉद वारा एक आइलेंड पे फ्री ट्रिक का इंविटेशन दिया जाता है उस आइलेंड पर पहुंचके एक के बाद एक मौत का सिल्जिला शुरू हो जाता है फिल्म बेहत सस्पेंस तरीके से आगे बढ़ती है ये फिल्म अपने फॉगी सेटिंग्स की वज़े से भी जानी जाती है फिल्म का म्यूजिक कहानी को बहुत सब बढ़ता है नेक्स्ट फिल्म जिसे इस लीस्ट में रखा गया है वो है 1991 में रिलीस हैंडर टेस इस फिल्म के लीड अक्टर से हैं मादूल दिक्षित और जाकिशॉफ इस फिल्म को डारेक्ट हिया है पार्थो घोशन फिल्म की कहानी है देवी की जिसे भविशे महोने वाली गटनाओ का पहले से पता चल जाता है ये फिल्म देवी की बहन के मुर्डर के इर्द बिल घोंती है कहानी में काफी सारे थ्रिलर सीन हैं जो आपको बार बार चोटाते रहें अब बास मस्तान अपनी थ्रिलर फिल्मों के लिए जाने जाते हैं 1991 में रिलीस अक्षे कुमार की खिलाडी कुन की पहली थ्रिलर दिल्म थी राज, बोनी, शीतल और नीलर चार पॉलिज स्टूदेंट हैं जो अपनी ही फ्रेंट शीतल की फेक रिवनेपिंग का पनाते हैं ताकि शीतल की पापा को बेवकूफ बना सके लेकिन बदकिस्मती से शीतल का मर्डर हो जाता है और बाखी ये तीनों लोग परिशानी में आ जाते हैं फिल्म के एंड में जब कातिल का पता चलता है तो सब चौंग जाते हैं इस फिल्म के बाद ही अक्षे कुमार को खिलाडी का टाइटल मिला था ये उनकी पहली सबल फिल्म भी कहीं जा सकती है नेक्स्ट फिल्म है 1997 में रिलीस गुप फिल्म के लीड एक्टर्स है बावी देवल, काजोर और मनीशा कोईडाला फिल्म शुरू होती है गवर्नर के मर्डर से जिसके मर्डर के इल्जाम में उसके सौतेरे बेटे साहिट को दिरफ्तार किया जाता है अपने दोस्त की मदद से साहिट जेल तोड़कर भाग जाता है और खुद को बेगुना साबित करने की कोशिश में लग जाता है और फाइनली अपने आपको बेगुना साबित कर भी ब्रेता है तो अगर आपने ये फिल्म नहीं देखिये हैं तो जबू देखिये लगए नेक्स्ट फिल्म है रांगोपाल बर्मा की कौन ये फिल्म रिलीज हुई थी 1999 में जिसके मुखे किरदार थे उर्मिला मातोरकर, मनोज बाजपई और सुशान सिक पूरी फिल्म में सिर्फ तीन ही किरदार हैं ये फिल्म उन डिरेक्टर्स के लिए एक्जामपल है जो कि सस्पेंस क्रियेट करने के लिए बड़े एक्टर्स, लोकेशन, साउंड्स, एक्सेटरा पर चीप भर के कर्चा करते हैं ये फिल्म सिर्फ एक बंगलो में शूट की हुई है कहानी शुरू होती है एक दुफादी रात से बंगलो की ओनर अपने घर में पैरेंट से फोन पे बात कर रही होती है कि वो प्लीज जल्दी आ जाये उसे डर लग रहा है एक सेल्स्वन समीर जो कि किसी तरीके से बंगलो में गुशने की कोशिश कर रहा है इसी बीच कुछ देर बाद एंट्री होती है इंस्पेक्टर कुरेशी की फिल्म की लाइटिंग पर काफी ध्यान दिया गया है और फिल्म को काफी खुबसूरती के साथ शूट किया गया है तो अगर आपने ये फिल्म नहीं देखी है तो जरू देखीएगा अगली फिल्म जो मैं यहां मेंशन करना चाहता हूँ वो है 2012 की रिलीस कहान है फिल्म को काता की है और दुरका पुजा के दौरण शूट की है जो कि फिल्म को एक modern classic फिल्म बनाती है फिल्म शिरू होती है एक 7-month pregnant lady विद्या बाक्ची के लंडन से कोलकाता आने पर वो कोलकाता अपने missing husband की तलाश में आती है जो कि कुछ ताइम पहले company के किसी काम से कोलकाता आया रहा है फिल्म के climax को बहुत खुब सुल्पी के साथ दिखाया गया है इसे देख के audience दंग रह जाती है विद्या पारह ने इस फिल्म में अपना best performance दिया last but not the least 2015 में रिलीस त्रिश्यम ये फिल्म चार-पाज भाशाओं में पहले भी बन चुकी है इसके बावजूत ये फिल्म अपने suspense को बनाये रखने में काम्याब रहती है मेरा बेटा कहा है अब ये एक खेल बन चुका है जिसमें चीत भी हो सकती है और हार भी Ajay Jagan is already a very good actor और इस फिल्म में एक फिर उन्होंने अपने आपको प्रूफ कर दिया है इन फिल्मों के अलाबा भी कुछ ऐसी फिल्में हैं जिन्हें में यहां मेंशन करना चाहूँगा फिल्म्स लाइक इत्तिफाक, तीसरी मंजिल, कोहरा, धूंद, खामोश, खोच, कब्कियों और कहां can also be mentioned in this list Thanks for watching, like, comment and subscribe if you like the video मिलते हैं अगे बाद फिर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए